Hello everyone, welcome to 9star Academy. UP scholarship के रिगार्डिंग बच्चों के डाउट हमेशा बने रहते हैं और डाउट इस हद तक थे कि बच्चों का जो scholarship है वो I think 28 मार्च को, ठीक है, 28 मार्च को एंड हो चुका था जिन बच्चों को, यानी कि स्पेशली मैं बात करूं General, OBC और Minority वाले बच्चों के लिए। लेकिन अभी भी उन लोगों ने उम्मीद नहीं छोड़ी थी, वो लगातार अपना प्रयास करते रहे। उन लोगों ने न जाने कहाँ कहाँ कंप्लेंट की, वो उन लोगों ने यहाँ तक कि सीएम तक से मिलने की कोशिशें की, पूरा हर एक अपना एफर्ट लगाया, जहां जहां उनको जाना था वहां वो गए, लखनऊ तक गए, हर तरीके से पूरा प्रयास किया, लेकिन उन लोगों ने लास्ट में आके उनके लिए एक उम्मीद जगी, ठीक है। उम्मीद उन लोगों को 8 जुलाई को एक उम्मीद देखने को मिली, बट वो भी कुछ खास मुझे उसमें कुछ ऐसा दिख नहीं रहा है, क्योंकि जिस दिन से इन लोगों ने ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस डाला हुआ है, अब मैं आपको पहले नोटिस दिखा देता हूं, उसके बाद हम बात कर रहे होंगे कि इन बच्चों के लिए क्या कुछ यहाँ पे देखने को मिला है। हालांकि जो इनकी डिमांड थी वो एकदम जेन्युइन थी और उसके प्रति एक्शन भी लिया गया, लेकिन आपको पता है UP Scholarship की वेबसाइट का जो एक्शन होता है वो किस तरीके का होता है, इनको दो-दो महीने लग जाते हैं रजिस्ट्रेशन होने में, ठीक है। आपकी जो वेबसाइट है वो वी आर सॉरी से ही आगे नहीं बढ़ती है कभी, तो दो-दो महीने इनके रजिस्ट्रेशन में लग जाते हैं, तब भी रजिस्ट्रेशन हो नहीं पाता है ढंग से। और तब ये एक ऑप्शन होता था, तब बोलते थे कि यार यूपी में इतने सारे बच्चे हैं एक साथ अप्लाई कर रहे हैं तो डेफिनेटली वी आर सॉरी आना बनता है। हो सकता है कि इसका जो मेंटेनेंस है वेबसाइट का उतना अच्छा नहीं हो, लेकिन अभी जो करंट सिनेरियो है वो ये है कि ना के बराबर बच्चे हैं, कुछ ही बच्चे हैं जिनको scholarship अभी रुका हुआ है या जिन बच्चों को यहाँ पे अप्लाई करना है, जिनके लिए विंडो ओपन किया गया। पहले विंडो दिखा देता हूँ, उसके बाद हम बात करते हैं। देखिए, इन्होंने 8 जुलाई को एक नोटिस रिलीज किया था, ये देख सकते हो आप, लखनऊ, दिनांक 8 जुलाई 2024, वित्तीय वर्ष 2024 23-24 के सामान्य वर्ग परीक्षा परिणाम घोषित ना होने एवं कतिपय अन्य कारणों से सामान्य वर्ग अल्पसंख्यक, देखिए यहाँ पे General, अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि आपका ये OBC हो गया, अदर बैकवर्ड कास्ट एंड अल्पसंख्यक Minority वाले बच्चे, वंचित छात्रों को छात्रवृत्ति शुल्क प्रतिपूर्ति व अन्य कार्यों के संबंध में, ठीक है, इन बच्चों के लिए नोटिस निकाला गया था, क्योंकि जैसा कि आपको पता है यहाँ पे कितनी कैटेगरीज को scholarship मिलता है। आपका एक हो गया General, उसके अलावा OBC, Minority, ठीक है, उसके अलावा आपका एससी एंड एसटी, ये कैटेगरीज होती है। इन बच्चों के लिए दो बार ऑप्शन दिया जाता है, एससी एसटी वाले बच्चों के लिए दो चरण में इनको scholarship दिया जाता है, दो बार फॉर्म फिल किया जाता है। लेकिन प्रॉब्लम था इन बच्चों का, इन बच्चों ने अपनी आवाज उठाई कि सर हमारे साथ ये भेदभाव क्यों, हमें ये अपॉर्चुनिटी क्यों नहीं दी जा रही। क्या वही एक मतलब नादान या अनसमझ हो सकते हैं कि उनको पता नहीं चला कि उनकी डेट निकल गई, उनको एक बार फिर से बताया जाए कि बच्चा आप यहाँ पे अपना scholarship के लिए अप्लाई कर दो, आपको एक scholarship मिल जाएगा। बाकी General, OBC, Minority वाले बच्चे तो इनको तो एक बार दे दिया, जिसको मिल गया ठीक है, ये तो पहले से ही अमीर है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है।
इन बच्चों ने अपनी आवाज़ उठाई और इनकी आवाज़ सुनी गई। इनकी आवाज़ सुनी गई कि इनको एक और मौका दिया जाए जिन बच्चों के साथ कोई भी प्रॉब्लम हुआ हो। हो सकता है किसी बच्चे का रिज़ल्ट नहीं आया हो उस टाइम पे, ये भी सीन रहा है। किसी का मतलब जो मैनेजमेंट है उसकी वजह से फॉरवर्ड नहीं किया गया या जो समाज कल्याण वाले हैं उन्होंने उसको वेरीफाई नहीं किया, कुछ और भी रीजन रहे होंगे। ओवरऑल उनके साथ भी प्रॉब्लम चल रही थी। ठीक है, अब कहानी ये कि इन बच्चों ने अपनी आवाज़ उठाई, इनकी आवाज़ सुनी गई, इनको भी देखा गया कि यार जब इन्होंने ये क्लियर बोला कि सर इस पर्टिकुलर इन कैटेगरीज को दो बार ऑप्शन दिया जाता है, दो बार scholarship आ रही है, दो बार scholarship आ रही है कोई दिक्कत नहीं है, आप उनको यानी कि ज़्यादा अमाउंट दे रहे हो इससे भी कोई दिक्कत नहीं है। हो सकता है कि वो आपके लिए यानी कि उनके जो ग्रोथ है वो कम हो रही है, इसके लिए आप उन्हें ज़्यादा बेनिफिट्स देना चाह रहे हो वो ठीक है, लेकिन आप उन्हें जो गलतियाँ करने का तरीका है या फिर जो गलतियाँ सुधारने का मौका है वो उसके लिए तो इक्वलिटी दे सकते हो। ठीक है, उसके लिए तो इक्वलिटी होनी चाहिए ना। आप अमाउंट के लिए हम आपसे नहीं बोल रहे कि आप अमाउंट इतना दो या उसके लिए इतना अमाउंट दो, अमाउंट जो भी दे रहे हो ठीक है, लेकिन जो गलतियाँ सुधारने की या अप्लाई करने की या जो वो अपॉर्चुनिटीज है उनको तो एटलीस्ट आप इक्वली कर सकते हो। और वही चीज करने की कोशिश की गई। आठ जुलाई को विंडो ओपन हुआ, इन्होंने नोटिस रिलीज किया कि जितने भी बच्चों को scholarship नहीं मिला हुआ है उनके लिए हम विंडो ओपन कर रहे हैं। उसका एक प्रॉपर शेड्यूल आप लोगों के सामने है। यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ जिस तरीके से इन लोगों ने शेड्यूल डाला हुआ है। अभी यहाँ पे पहले डेटा देख लो आप। सामान्य जो भी समाज कल्याण विभाग के द्वारा डेटा आया हुआ है, सामान्य वर्ग यानी कि जो जनरल कैटेगरी के बच्चे हैं उनकी जो छात्रों की संख्या है nine hundred nine thousand one hundred बच्चे हैं और जो धनराशि दी जानी है इनको वो है आप लोगों के लिए देख सकते हो पच्चीस यानी कि दो लाख पच्चीस सौ लाख रुपए की जो धनराशि है इनको ये दी जानी है। इधर यहाँ पे आप देख सकते हो अल्पसंख्यक वाले बच्चों के लिए अल्पसंख्यक समाज कल्याण अल्पसंख्यक वर्ग का डेटा दिया है, इनके पास बत्तीस सौ चौदह बच्चे बचे हुए हैं। इधर अन्य पिछड़ा वर्ग जो OBC वाले बच्चे हैं पच्चीस हजार चार सौ उन्यासी बच्चे इनके पास अभी भी ऐसे हैं जिनको पैसा नहीं दिया गया है। ठीक है, ये बच्चे यहाँ पे बचे हुए हैं। अब आप देख सकते हो ये डेटा है। अब ये डेटा इतना बड़ा डेटा भी नहीं है कि जिसके लिए आपकी साइट क्रैश हो जाए, आपका सर्वर चला जाए, वी आर सॉरी से ही आगे नहीं बढ़ रहा है। आठ तारीख का इन लोगों ने नोटिस रिलीज किया हुआ है, आज सोलह तारीख हो चुकी है। ठीक है, एक हफ्ता पूरा निकल गया, अभी तक एक सिंगल बच्चे ने रजिस्ट्रेशन नहीं किया इनके वेबसाइट पे। और शेड्यूल इन्होंने प्रॉपर तरीके से रिलीज किया हुआ है, नो डाउट आप देख सकते हो यहाँ पे पूरा शेड्यूल इनका देख सकते हो। छात्रों के स्तर से आवेदन करने का जो डेट दिया गया है वो है पंद्रह जुलाई से लेके चौबीस जुलाई। आज आप लोगों का सिक्सटीन जुलाई हो चुका है। ठीक है, एक सिंगल बच्चे का भी रजिस्ट्रेशन यहाँ पे नहीं हुआ है। अब देखते हैं विंडो कब ओपन होती है, क्या सीन रहता है, उसके अकॉर्डिंग मैं आपको अपडेट कर दूँगा उसके लिए तो ठीक है। अभी हो सकता है कि यार अगेन वही चीज है कि इन लोगों ने यहाँ पे नोटिस तो डाल दिया है लेकिन साइट पे काम ही नहीं किया हो, वेबसाइट पे कुछ काम ही नहीं किया होगा तो फिर कहाँ से अप्लाई होगा। मैं आपको दिखाऊँगा अभी वो वाला सीन भी।
उसके अलावा आप आगे चलोगे, ठीक है, एक चीज लेकिन आप जरूर से याद रखना, शेड्यूल आपको मिल तो गया, यहाँ पे ये पॉसिबिलिटी नहीं है कि आप लोगों ने अगेन फिर कुछ गलतियाँ कर दी तो आपको करेक्शन विंडो देखने को मिल रही होगी, ये सारी चीजें अब आपको नहीं मिलेंगी, ठीक है। इसके अलावा छात्रों द्वारा आवेदन को जमा करने या संस्था द्वारा पुनः अग्रेषित कराना, इसके लिए जो टाइम दिया गया है वो 16 जुलाई से लेकर 30 जुलाई तक, यानी कि 30 जुलाई तक आपको अपना डेटा कॉलेज को दे देना है, कॉलेज के पास पहुँच जाना चाहिए। उसके बाद तो जो नॉर्मल प्रोसीजर हो रही होती है वो एज it is है आपके लिए, जैसे कि आपका डेटा पहले पीएफएमएस से वेरीफाई होगा, उसके लिए 31 जुलाई से 8 अगस्त तक ये डेटा चलने वाला है। फिर विश्वविद्यालय एफिलिएटिंग एजेंसी द्वारा छात्रों का जो डेटा है उसको ब्लॉक करना, यानी कि जो डेटा उनका, यानी कि उनके पास फिल्टर करेंगे उसको कौन से बच्चे इसके लिए एलिजिबल हैं कौन से नहीं है, तो उस सभी डेटा को फिल्टर करके 8 अगस्त तक ये सारी चीजें हो रही होंगी। उसके बाद आपका एनआईसी एनआईसी से स्क्रूटनी हो जाएगा, एनआईसी जो कि आपका ये अमाउंट को बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने का काम करता है, तो ये अभी आपको 8 अगस्त तक देखने को मिल जाएगा। लेकिन जनपदीय समिति द्वारा डेटा लॉक हो जाएगा आपका 20 अगस्त तक, और फाइनली जो आप लोगों की scholarship है वो 22 अगस्त से लेके 22 अगस्त से लेके 30 अगस्त तक आप लोगों को जो अमाउंट है वो देखने को मिल जाएगा। ओवरऑल जो लास्ट डेट है आपके लिए scholarship की वो 30 अगस्त है। 30 अगस्त तक आप लोगों का जो अमाउंट है वो आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा, जिन बच्चों के साथ जो भी प्रॉब्लम हुआ हो, ठीक है। अब बात कर लेते हैं, यदि आप यहाँ पे अप्लाई करने जाते हो, जैसे ही आप यहाँ पे जाओगे स्टूडेंट वाले सेक्शन पे जाना है, then आप लोगों को यदि फ्रेश लॉगिन करना है या लॉगिन रिन्यूअल है, ठीक है। जिन बच्चों ने पिछली प्रीवियस ईयर में scholarship लिया था तो बेसिकली वो रिन्यूअल पे जाएँगे और यहाँ पे आपको ये दिख जाएँगे इस तरीके से पोस्ट मैट्रिक इंटर जो भी आपका है, यहाँ पे मैं post matric other than inter student पे क्लिक करता हूँ, then यहाँ पे अपनी बेसिक डिटेल्स आपको डालनी है जो प्रीवियस वाला डेटा आपका था। उसके बाद जैसे आप डिटेल्स फिल करते हो then वहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा इस तरीके से वी आर सॉरी वाला प्रॉब्लम अभी फेस करने को मिल रहा है, ठीक है। अब जैसे ही ये वेबसाइट ओपन होती है आप लोगों को तुरंत से मैं आपको एक वीडियो मिल जाएगा या फिर मैं आपको अपडेट कर दूँगा किसी भी तरीके से, ठीक है। उसके लिए जरूरी है कि आप लोग हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए, जितना हो सके आप लोग इसको सब्सक्राइब कर लो और जितना भी हो सके इसको अपने फ्रेंड सर्किल में आप इसे शेयर कर दिए जिन बच्चों को अभी तक scholarship नहीं मिला है। यहाँ पे ये जो रखा गया है बेसिकली तीन कैटेगरीज के लिए है, OBC, General, Minority, ठीक है। इनको एक बार फिर से मौका दिया गया है। आप लोगों का जो ये रजिस्ट्रेशन की डेट चलने वाली है वो जैसा कि मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया था, यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हो 24 जुलाई इसके लिए लास्ट डेट रखी गई है। 24 जुलाई के बाद आप यहाँ पे कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाओगे और ना ही यहाँ पे कुछ करेक्शन विंडो जैसा है कि करेक्शन विंडो ओपन होगी तो वहाँ पे आप अपनी गलतियाँ सुधार सकते हो। वन टाइम रजिस्ट्रेशन है, वन टाइम हर चीज हो रही होगी। आप लोग सोच समझ करके फॉर्म वगैरह फिल करना, हर चीज ध्यान से करना, ठीक है। उसके अलावा नेक्स्ट ईयर का शेड्यूल ऑलरेडी आ चुका है। अब जितने भी बच्चे अपना एडमिशन ले रहे हैं या रिन्यूअल उनको करना है तो इस चैनल के साथ जुड़े रहना पूरे साल में। जो गलती आप लोगों ने इस बार की है, जो गलतियां आप लोगों ने हर बार मतलब करते आए हो, वो गलतियां आने वाले साल में ना हो। जो आप scholarship आपको मिलने वाली है इसमें ना हो, उसके लिए जरूरी है कि आप हमारे साथ कनेक्ट रहिए। हर एक वीडियो जो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है उसको विजिट करिए और अपने फ्रेंड सर्किल में भी शेयर करिए, ताकि वो भी फिर आपको अगेन रिप्लाई में वो भी आपको कुछ ऐसा कंटेंट भेजते रहे। ठीक है, आई होप आप लोगों के जो डाउट थे वो क्लियर हो गए होंगे। ठीक है, ये एक अपॉर्चुनिटी आपको मिली है, इसको जरूर से आप लोगों को लेना चाहिए। अब जो होगा वो देखा जाएगा, क्या होता है, वेबसाइट कब ओपन होती है, हो सकता है कि देर रात तक वेबसाइट ओपन होने को मिले, तो वो सारी चीजें मैं करके आप लोगों को अपडेट दे दूंगा। ठीक है, तो फिर मिलेंगे ऐसे किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ।